Friends, welcome to our Paras coaching channel. Today we are going to discuss topic determinant. इससे पहले हमने Matrix टॉपिक कंप्लीट कर चुके हैं। अब हमारा न्यू टॉपिक Determinant स्टार्ट हो चुका है। What is determinant? The determinant is a number और scalar quantity associated to square matrix. कहते हैं जो हमारे पास स्क्वायर मैट्रिक्स होती है, what is square matrix? In which number of rows is equal to number of column. अगर किसी मैट्रिक्स के नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम इक्वल है, हम उसे स्क्वायर मैट्रिक्स बोलते हैं। और स्क्वायर मैट्रिक्स का ही Determinant पॉसिबल होता है, उसके बिना आप किसी भी मैट्रिक्स का Determinant नहीं फाइंड कर सकते। तो स्क्वायर मैट्रिक्स का कुछ रूल्स की हेल्प से हम एक पर्टिकुलर वैल्यू निकालते हैं, उस पर्टिकुलर वैल्यू को Determinant कहते हैं। सो Determinant इज अ नंबर और स्केलर क्वांटिटी। देखो, जो हमारे पास Determinant की वैल्यू निकलती है वो एक नंबर और scalar quantity. Scalar quantity means fixed real number होता है, सो उसे हम Determinant कहते हैं। Determinant are possible only for square matrices. Square matrices का Determinant पॉसिबल होता है। If A is a square matrix then the determinants of A is denoted by. अगर ये कोई हमारे पास स्क्वायर मैट्रिक्स है, हमने उसका Determinant फाइंड करना है, तो हम उसे कैसे डिनोट करेंगे? सबसे पहले डिनोट मतलब उसकी नोटेशन क्या होगी, जैसे दो स्ट्रेट लाइन के साथ ए और D E T dot A और इस ट्रायंगल मतलब डेल के साथ, इन तीनों का मीनिंग अगर आप लिखो ना फाइंड, तो मतलब आपने Determinant फाइंड करना है। सबसे पहले हम Determinant कौन सा फाइंड कर रहे हैं, Determinant ऑफ ऑर्डर टू, मतलब टू क्रॉस टू मैट्रिक्स का ऑर्डर का हम Determinant फाइंड कर रहे हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर ए लिख रही हूँ, ए इज इक्वल टू, हमने Determinant फाइंड करना है मतलब स्ट्रेट लाइन, तो इसको भी हम क्या है स्ट्रेट लाइन में लिख लेते हैं। ऑलवेज याद रखना मैट्रिक्स का साइन ये स्क्वायर ब्रैकेट होती है और Determinant का साइन हमेशा फिक्स होता है। कौन सी दो स्ट्रेट लाइन के साथ हम इसको क्या है डिनोट करते हैं। अब इसको सॉल्व कैसे करना है, सबसे पहले आपने करना क्या होता है, यहाँ पे जो डायगोनल एंट्री ना इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई, मतलब माइनस थ्री इंटू सिक्स, इन दोनों की मल्टीप्लाई, बीच में साइन कौन सा आएगा माइनस का। अब नाउ नेक्स्ट, अब इन दोनों की मल्टीप्लाई करनी है, मतलब minus four cross sorry minus five cross four. सबसे पहले minus three cross six, then बीच में माइनस का sign, minus five cross four. अब इसको सोल्व कर लेते हैं, ये बन जाएगा माइनस का एटीन और ये बन जाएगा प्लस का ट्वेंटी। तो हमारी Determinant ए की वैल्यू क्या आ चुकी है टू। देखो एक हमारे पास कोई स्केलर क्वांटिटी रियल नंबर ही आया है। सो फ्रेंड्स ये था हमारा Determinant ऑफ ऑर्डर टू, जब हमारे पास टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स गिवन हो। अब हमने क्या करना है, Determinant ऑफ ऑर्डर थ्री का निकालेंगे कैसे। सबसे पहले ए हमारे पास कोई थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है, तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको पहले हम Determinant के फॉर्म में लिख लेते हैं। Determinant ऑफ ए, इसको हम लिख लेते हैं यहाँ पे ऐसे ही, zero minus one two minus two one zero three minus three minus one. Friends यहाँ पे एक बात याद रखना, अगर आपको नेचुरल लिखा है यहाँ पे फाइंड Determinant ऑफ ए, तो आप कैसे भी कर सकते हो, जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ। बट जैसे मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ लिख के बताती हूँ, मैं इसको Determinant को कर रही हूँ एक्सपेंड बाय रो वन। मैं रो वन की हेल्प से इस Determinant को फाइंड कर रही हूँ, एक्सपेंड कर रही हूँ। कैसे, जैसे पहले Determinant ए को एज इट इज लिख लेते हैं। रो वन में ये वाली एंट्री थी, पहले हम लिखेंगे जीरो जीरो, इसके बाद हम इसको टू क्रॉस टू के मैट्रिक्स में कैसे डिवाइड करेंगे। जिस रो और जिस कॉलम में जीरो आ रहा है ना उसको आप हाइड कर लीजिए, जैसे मैंने ऐसे हाइड कर लिया, मतलब उस रो और उस कॉलम को आप क्या कर लीजिए, कवर कर लीजिए। तो मैंने ऐसे क्या है उसको कवर कर लिया। अब उसको कवर करने के बाद जो ये चार एंट्रीज बच जाती है ना आपके पास, उन चारों एंट्रीज को आपने यहाँ पे लिखना है। तो मैंने लिखती one zero three minus one. देखो आपके पास यहाँ पे कौन सी एंट्री होती है, ए वन वन। आपने याद रखना है ए वन वन, उसकी फिक्स क्या है वन वन, तो वन प्लस वन हो गया टू, टू मतलब ए वन। अगर आपकी जो एंट्री आप उठा रहे हो यहाँ पे वो ए वन बन रहा है तो उसके आगे पॉजिटिव का साइन लगेगा। अब नेक्स्ट एंट्री मेरी कौन सी है, ए वन टू, उसके फिक्स में क्या है one two, one plus two three odd, तो यहाँ पे हम माइनस का साइन लगाएँगे। अब next entry minus one. Similarly जो कॉलम और जिस रो में आ रहा है उसको मैंने हाइड कर लिया, ये वाली दोनों बच गई तो इसको मैंने ऐसे यहाँ पे लिख लिया। नेक्स्ट एंट्री टू ये होती है A one three one three one plus three four A one, तो इसको प्लस टू लिखेंगे। सिमिलरली ये रो और ये कॉलम हाइड कर ली हमने, तो ये जो चार एंट्री यहाँ पे बच गई हैं। अब सिमिलरली जैसे हमने टू क्रॉस टू का सॉल्व किया था ना, अब वैसे ही सॉल्व करेंगे यहाँ पे। मैं एक बार यहाँ पे लिख के दिखा देती हूँ। इज इक्वल्स टू, पहले जीरो को एज इट इज उतार लेते हैं हम। वन क्रॉस माइनस वन हमने टू क्रॉस टू में किया था, कैसे करना होता है, इन दोनों की क्रॉस माइनस इन दोनों की क्रॉस। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगी देखिए friends, one cross minus one, बीच में साइन आएगा माइनस का। अब इन दोनों की मल्टीप्लाई करनी है, three cross zero, minus minus क्या हो गया प्लस, प्लस वन। सिमिलरली इन दोनों की मल्टीप्लाई करनी है, minus two multiply minus one, बीच में साइन माइनस का आता है। अब इन दोनों की मल्टीप्लाई करनी है तो ये यहाँ पे क्या आएगा three cross zero plus two as it is. अब इन दोनों की मल्टीप्लाई करनी है, minus two cross minus three, बीच में माइनस का साइन आएगा। अब इन दोनों की करनी है थ्री क्रॉस वन, ये मैंने एज इट इज लिख दिया। अब नेक्स्ट हम क्या देखेंगे कि हमारा क्या बन गया है। देखो यहाँ पे तो माइनस वन और माइनस जीरो आ जाएगा।
माइनस का वन माइनस का ज़ीरो। अब नेक्स्ट क्या था हमारा यहाँ पे? प्लस वन, ये टू और माइनस ज़ीरो बन जाएगा। प्लस वन, यहाँ पे टू, यहाँ पे ज़ीरो। प्लस टू है यहाँ पे, ये यहाँ पे क्या बन जाएगा? Six minus three, plus two, six minus three. अब इसको सोल्व कर लेते हैं हम, क्या बन जाएगा? माइनस वन माइनस ज़ीरो, मतलब वैसे भी इसके आगे ज़ीरो लिखा है, हम दोनों के मल्टीप्लाई करनी है तो ये क्या ऑलरेडी ज़ीरो बन चुका है। टू माइनस ज़ीरो टू, इसको वन के साथ multiply two, six minus three three, three two the six, तो हमारी Determinant की वैल्यू क्या आ चुकी है? एट। ये मैंने आपको क्या है सिर्फ Determinant ऑफ ऑर्डर थ्री का निकाला है, बट कि इसके साथ एक्सपेंड बाय रो वन के साथ। सपोज मैं आपको एक और एग्जांपल इसकी कराती हूँ, सेम टू सेम मैंने ये मैट्रिक्स उठा ली, चलो मैं Determinant इसका ही दोबारा निकाल रही हूँ। क्या थी मेरे पास ये मैट्रिक्स, ये वाली थी। अब मैं यहाँ पे लिख रही हूँ एक्सपेंड बाय सी टू, मतलब कॉलम टू के साथ हमने एक्सपेंड करना है, तो मैं यहाँ पे ये लिख रही हूँ मतलब सी टू के साथ। अभी आपको मैंने क्या, यहाँ पे सी टू की जो एंट्री है मतलब ये वाली है, ये कौन सी एंट्री है? A one two, A two two, A three two, A one two. सबसे पहले मैं इसको ऐसे लिख रही हूँ, ये वाली एंट्री उतार लो आप, पहले माइनस वन है, मैंने दो स्ट्रेट लाइन, फिर यहीं पे देखो फ्रेंड ये ए वन टू एंट्री है, मतलब वन टू का प्लस क्या होगा थ्री ई ऑड, तो इसके आगे एक माइनस का साइन लगा दो। ये ए टू टू एंट्री है, मतलब two plus two four even है, तो ये पॉजिटिव का वन आएगा, इसको एज इट इज रख देते हैं। देन माइनस थ्री ये कौन सी है, ए थ्री टू, क्योंकि three one three two, three plus two five odd, तो ये कौन सी है यहाँ पे नेगेटिव, तो इसके साथ ऐसे जाएगा। और वही सेम प्रोसेस, हमने माइनस वन उठाया, मतलब यो, ये वाला कॉलम और ये वाली रो हाइड कर लो, तो ये दोनों एंट्रीज बच जाएँगी, तो हम यहाँ पे ये वाला लिख देते हैं वन, ये वाला उठाया था तो हम सेकंड कॉलम और सेकंड रो हाइड कर लेंगे, तो ये दोनों एंट्री और ये दोनों एंट्रीज बच जाएगी। माइनस थ्री यहाँ से लिया था तो लास्ट रो और सेकंड कॉलम हाइड कर लेंगे, तो हमारे पास ये बन जाएगा। अब सिमिलरली वही प्रोसेस यहाँ पे वन बन जाएगा। माइनस टू को माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे टू, थ्री को जीरो के साथ जीरो, जीरो को माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई किया जीरो, बीच में साइन माइनस का आता है, three two the six plus three, zero को जीरो के साथ किया जीरो, माइनस माइनस टू को माइनस टू के साथ किया फोर। अब ये हमारा टू माइनस जीरो टू बन गया, zero minus six minus six, minus minus plus four three the twelve, तो ट्वेल्व प्लस फोर फोर्टीन, तो Determinant ए क्या आ गया एट। ये हमारा था एक्सपेंड बाय। अगर आपको ऊपर मेंशन है कि आपने किस रो और कॉलम से एक्सपेंड करना है तो आपको उसी के करना पड़ेगा, अदरवाइज आपको कोई भी रो या कॉलम से एक्सपेंड कर सकते हो, आंसर क्या सेम आएगा। हमने यही क्वेश्चन को पहले एक्सपेंड बाय रो वन से किया था तो भी आंसर हमारा एट आया था। अब मैंने एक्सपेंड बाय सी टू से किया था तो हमारा आंसर एट आया था। अब फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, Inverse of a matrix of order two. मतलब हम अब टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड करना सीखेंगे। सबसे पहले आपको इनवर्स फाइंड करने से पहले आपने ये देखना है कि जो जो हम कर रहे हैं अंडर Determinant कर रहे हैं, इससे पहले जो मैंने वीडियो अपलोड की थी उसमें हमने इनवर्स ऑफ जो मैट्रिक्स है वो हमने with the help of matrix reduction method से किया था। अब यहाँ पे हम with the help of Determinant से करेंगे। इसके लिए आपके फ्रेंड्स आपको स्टेप याद होना चाहिए। स्टेप वन, सबसे पहले फाइंड करें Determinant of A. Step two, find minors of A. Then next step three, find cofactors of A. Step fourth, adjoint A, मतलब हमने एडजॉइंट ए फाइंड करना है। एंड हमारा लास्ट स्टेप, स्टेप फिफ्थ, वो क्या होगा, इनवर्स, मतलब ए की power minus one is equal to one by Determinant A adjoint. ये हमारा फॉर्मूला है, इसमें वैल्यू पुट करके हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारा इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स आ जाएगा। पहले हम इसकी एक एग्जांपल समझ लेते हैं फ्रेंड्स। जैसे मैंने कोई एग्जांपल यहाँ पे ले ली, सपोज करो ए इज इक्वल्स टू हमारे पास क्या है, टू थ्री फोर वन। हमने इसका क्या करना है, फाइंड ए इनवर्स, मतलब मैंने इसका ए इनवर्स क्या है फाइंड करना है। सबसे पहला स्टेप क्या होता है, Determinant फाइंड करना, मतलब इसका Determinant हम निकाल लेते हैं, वो मैंने सिखाया हुआ है, two cross one minus four cross three, तो two minus twelve minus ten. Friends ये बात याद रखना कि अगर आपके पास कोई Determinant है, अगर आप इनवर्स फाइंड कर रहे हैं, सबसे पहले स्टेप अपने Determinant फाइंड करना है। अगर आपका Determinant जीरो आ गया तो आपका इनवर्स एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, तो आपका क्वेश्चन वही खत्म हो जाएगा, तो आप लिख दोगे inverse does not exist. But यहाँ पे हमारा जो Determinant है वो क्या है, नॉन जीरो, मतलब जीरो के बिना कुछ भी नेगेटिव पॉजिटिव, तो इसे बोलते हैं अगर किसी का Determinant नॉन जीरो आए तो हमारा ए क्या है, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, मतलब हमारा इनवर्स ऑफ ए एग्जिस्ट करेगा। नाउ नेक्स्ट स्टेप क्या होता है हमारे पास, स्टेप सेकंड, मतलब क्या करना है, माइनर्स ऑफ ए फाइंड करने हैं। माइनर्स ऑफ ए को स्पेशल स्मॉल लेटर से डिनोट करते हैं। सबसे पहले मैं A one one entry find कर रही हूँ। A one one entry, A one one entry minus की कैसे फाइंड करनी है, जो ये one one entry given matrix है ना, उस वो जिस रो और कॉलम में आ रहा है उसको हाइड कर लीजिए। जैसे ये मेरी ए वन वन एंट्री है, ये रो और ये कॉलम मैंने हाइड करी, पीछे वन रह गया तो यहाँ पे मैं वन लिख दूंगी। सिमिलरली ए वन टू मतलब सेकंड एंट्री वन टू, ये कॉलम और ये रो दोनों हाइड हो जाएंगे, हमारे पास क्या रह जाएगा, ये फोर, तो यहाँ पे फोर लिख दूंगी। Now next A two one, A two one मतलब ये वाली एंट्री, मतलब ये कॉलम और ये रो हाइड हो जाएंगे तो सिर्फ थ्री बच जाएगा। नेक्स्ट ए टू टू, मतलब अब हमने क्या करना है, ए टू टू जिस कॉलम और जिस रो में आ रहा है उसको हाइड कर लेंगे, हमारे पास क्या टू बच जाएगा, तो ये टू आ गया। याद रखना फ्रेंड्स, स्मॉल लेटर से डिनोट करते हैं माइनस को। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या आता है, cofactors of A. Cofactors को आपने कैपिटल लेटर्स में डिनोट करना है, जैसे ए वन वन, यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले माइनस वन, माइनस वन की पावर आपने क्या करनी होती है, जो इन दोनों का प्लस है ना, उन दोनों का प्लस को लिख दो यहाँ पे। फिर आपने ए वन वन की एंट्री देखो, माइनस वन की पावर टू, अगर माइनस वन की पावर इवन होती है तो वो पॉजिटिव बन जाए, मतलब वन आ जाता है। अब ए वन वन की एंट्री वन, तो मतलब ये वन आ गया। सिमिलरली ये वन टू की एंट्री माइनस वन से स्टार्ट करना है, इन दोनों का प्लस यहाँ पे लिख दीजिए। इसके बाद ये one two entry, two plus one three, minus किसी भी नेगेटिव नंबर की ऑड पावर करोगे तो नेगेटिव आंसर आएगा, तो माइनस वन आएगा। ए वन टू की एंट्री फोर है, मतलब minus four. Next A one three, minus one की पावर, जो मेरा यहाँ पर ए क्या है वन थ्री आ रहा है, मतलब मैंने इन दोनों का सम यहाँ पे लिख देना है। उस सॉरी फ्रेंड, यहाँ पे टू वन आएगा क्योंकि हमारी टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स है। तो यहाँ पे ये भी ऑड बन गया, मतलब यहाँ पे माइनस वन आएगा। टू वन की एंट्री क्या है थ्री, मतलब minus three. Next last entry है टू टू, मतलब माइनस वन की पावर हमारे पास two plus two A two two, four even one, यहाँ पे क्या जाएगा टू, तो ये टू आ गया। अब नेक्स्ट फोर्थ स्टेप हमने एडजॉइंट ऑफ ए निकालना होता है। What is adjoint of A? Adjoint of A करना है जो आपके को फैक्टर्स है ना उनको अरेंज कर दीजिए। ए वन वन की entry one, A one two की entry minus four, A two one की entry minus three, A two two की एंट्री टू। उसका आपने करना है ट्रांसपोज। ट्रांसपोज मतलब रो को रो कॉलम में कन्वर्ट कर दीजिए, तो ये मेरा हो गया। अब आपने क्या करना है, last step A inverse. A inverse क्या होता है, one over determinant A into adjoint of A. Determinant की वैल्यू हमने क्या निकाली थी यहाँ पे, माइनस टेन निकाली हुई है, तो ये मैं लिख देती हूँ। जो ये माइनस है आप अंदर ले जाइए, साइन ऑपोजिट हो जाएंगे, तो आपका ए इनवर्स क्या है ये यहाँ पे आ चुका है। ये आपका क्या है, रिक्वायर्ड ए इनवर्स है। एक बार रिपीट कर देती हूँ। सबसे पहले आपको इनवर्स फाइंड करने के लिए Determinant फाइंड करना होता है। अगर आपका Determinant जीरो आ गया, it means inverse क्या है, डज नॉट एग्जिस्ट है।
तो फिर आपका क्वेश्चन वहीं पे खत्म हो जाता है। फिर माइनस फाइंड करना है कोफैक्टर जॉइंट ए इनवर्स। तो हमने क्या है, इस क्वेश्चन के जरिए ये मेथड कम्प्लीटली से टू क्रॉस टू मैट्रिक्स के लिए हमने समझ लिया है। सो फ्रेंड्स, जो हमारा आज का टॉपिक है यहीं पर ही कंप्लीट होता है। Thank you friend.